आज हम बनाएँगे कच्चे आलू का बहुत ही बढ़िया नाश्ता। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जितनी आपको देखने में अच्छी लग रही है ना, उससे कहीं ज़्यादा खाने में कुरकुरी और बढ़िया बनी है। तो इसको हमने हेल्दी तरीके से बनाया है। तो हमने इसको आटे से बनाया है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप जब इसे खाएँगे ना तो आप बिल्कुल भी पहचान नहीं पाएँगे कि हमने इसे आटे से बनाया है। तो इसे बनाने के लिए देख लेते हैं हमें किन किन सामान की ज़रूरत पड़ेगी।
हेलो फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही में प्रेस कर दीजिएगा बेल आइकन के बटन को, जिससे मेरे वीडियो की जो भी नोटिफिकेशंस आएँगी तो वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो आइए आगे देख लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने तीन कच्चे आलू ले लिए हैं, इनको हम अच्छे से धो करके ले लिया है। तो यहाँ पे हमने पानी ले लिया है थोड़ा सा, और बड़ा जो ग्रेटर होता है ना, बड़ा कद्दूकस का, उसी से हमें इसे ग्रेट कर लेना है, क्योंकि इसके जो लच्छे होते हैं ना वो थोड़े मोटे होंगे तो नाश्ते में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें कोई तामझाम नहीं करना है, ना उबालना है, ना किसी चीज़ का झंझट, सीधे बस कच्चे आलू लेने हैं और हमें इसे कद्दूकस कर लेना है। बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनके तैयार होता है। तो देखिए कितने मोटे-मोटे लच्छे हमने निकाल लिए हैं। तो आप चाहें तो महीन वाला भी ले सकते हैं, कोई इतना इशू नहीं है, बाकी आपकी मर्जी, मोटा लेंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। तो अब हमको इसको तीन से चार बार धो लेना है। तो हमने इसको तीन से चार बार धो लिया है ताकि इसमें से जो भी एक्स्ट्रा का स्टार्च हो वो निकल जाए, तभी हमारी जो टिक्कियाँ हैं वो क्रिस्पी और क्रंची बनेंगी। अगर स्टार्च नहीं निकालेंगे तो वो क्रिस्प नहीं आएगा। तो बस हाथों से दबाते हुए हमने इसका पानी निकाल दिया है और यहाँ पे हमने एक कप आटे का यूज़ किया है। तो जी हाँ, आज हम जो टिक्की बनाएंगे वो आटे से ही बनाएंगे। तो एक कप आटा डाल देंगे, साथ ही में थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे और यहाँ पे हम जीरा डाल देंगे। आप चाहे तो अजवाइन भी डाल सकते हैं। तो थोड़ी सी मैंने यहाँ पे लाल मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे और यहाँ पे हम डाल देंगे ऑरिगेनो सीजनिंग। तो इससे बहुत ही बढ़िया अच्छा टेस्ट आता है। ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, हो तो ज़रूर डाल दें। तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसको हम बिना पानी डाले ही अच्छे से बाइंड करेंगे। बहुत ही आसानी से ये बाइंड हो जाता है क्योंकि आलूओं में इतना पानी होता है ना जो इसको अच्छे से बाइंड कर लेता है। तो बिना पानी डाले ही हमें इसको बाइंड करना है, पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो देखिए कितनी बढ़िया तरीके से ये बाइंड हो रहा है।
तो बस इस तरीके से हमने इसे बाइंड कर लिया है। और अब हम इसकी हाथों से छोटी छोटी बॉल्स बनाएँगे। तो आप देख सकते हैं जब आपकी बॉल्स बने तो ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो बस इसी तरीके से हम बॉल्स बना लेंगे, उसको चपटा कर लेंगे हथेलियों जैसे टिक्की बनती है ना, और किनारों से हम इसे दबाते हुए गोल शेप दे देंगे। तो देखिए इसी तरीके से हमें टिक्की बनानी है। तो मैं आपको एक और दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से हम सबसे पहले बॉल बनाएँगे। शेप आप अपने अनुसार इसको दे सकते हैं, चाहे तो आप इसको जो सिलेंडर आकार आता है या ओवल भी शेप भी दे सकते हैं, लेकिन मैं इसे नॉर्मल टिक्की शेप दे रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बन
बनती हैं। तो बस इसी तरीके से हम हाथों से किनारों से दबाते हुए इसको चिकना कर लेंगे। इसी तरीके से हम सभी टिक्कियों को बना के तैयार कर लेंगे। सभी टिक्कियों को पहले ही बना के तैयार कर लें और बाद में इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमने सभी टिक्कियों को बना लिया है। तो यहाँ पे हमने पैन में तेल गरम होने के लिए रख दिया है, थोड़ा ही तेल लिया है। आप देख सकते हैं हमें इसको ज़्यादा तेल में बनाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़े तेल में भी बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो जाती हैं। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम एक एक करके सभी टिक्कियों को डाल देंगे। जिस हिसाब से आपके पैन में जगह हो उस हिसाब से आप इन्हें डाल लीजिएगा। तो अब हम इनको फ्राई होने देते हैं। जब ये नीचे से अच्छे से सिक जाएँगी तभी हमें इन्हें पलटना है। तो देखिए बहुत ही जल्दी ये नीचे से सिक जाती हैं, केवल एक से दो मिनट में ही। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से हम इन्हें नीचे से भी सेक लेंगे, पलट लेंगे सभी को। तो हमने सभी को पलट लिया है और हम इसे अलटते पलटते हुए अच्छे से जब तक हमें मनचाहा कलर ना मिल जाए आप इसे सेक सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया कलर इन्होंने आ गया है। तो बस यही कलर हमें एकदम परफेक्ट चाहिए था, तो इसे हमने अलटते पलटते हुए ही सेक लिया है। तो कलर तो बहुत ही बढ़िया आ गया है। तो आप देखिए कौन कहेगा कि ये हमने आटे और आलू से बनाई है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही कुरकुरी बन के तैयार होती हैं। जब आपके पास सामान कम हो और कुछ अच्छा खाने का मन हो तो ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि आलू और आटा तो सभी घर में होता ही है। तो क्यों ना हम कम सामान से कुछ अच्छा खाएँ। तो मैं इसीलिए आपके लिए लाती रहती हूँ सस्ते में बहुत ही अच्छी रेसिपीज़। तो इसी तरीके से हम अपना सेकंड बैच भी सेक लेंगे। तो सभी टिक्कियों को हमने डाल दिया है और इसको हम नीचे से सिकने देंगे।
तो देखिए हमने इनको भी पलट लिया है और हम इनको पीछे से भी सेक लेंगे। तो ज़्यादा टाइम इसमें बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो देखिए इनका भी कितना प्यारा कलर आ गया है। तो बस इनको भी हम निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं इन्होंने तेल भी बहुत ही कम एब्जॉर्ब किया है, क्योंकि ये आटे की बनी है तो तेल वगैरह तो एब्जॉर्ब करने का सवाल ही नहीं उठता। अगर यही नाश्ता आप सूजी से, मैदे से या फिर बेसन से बनाते तो थोड़ा बहुत एब्जॉर्ब तेल करते, लेकिन आप देख सकते हैं जितना तेल हमने लिया था उतना ही तेल पैन में बचा हुआ है। और कितनी ड्राई, कितनी बढ़िया ये हमारी आलू की टिक्की बन के तैयार हुई है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। मेरे घर में तो ये बच्चों ने बहुत ही एंजॉय करके खाया और सब पहचान भी नहीं पाए कि ये हमने आटे और आलू से बनाई है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जब भी आप इसे बना के खाएंगे या अपने परिवार को खिलाएंगे तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि कोई भी इन्हें बिल्कुल भी पहचान नहीं पाएगा कि ये हमने आटे और आलू से बनाए हैं। आलू का फ्लेवर तो इसमें आएगा, लेकिन जो हमने आटा डाला है ना बाइंडिंग के लिए, उसको कोई भी बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगा कि हमने आटे से बनाई है। तो बस आप भी इतनी कुरकुरी, इतनी क्रंची पकौड़ियों को एंजॉय कीजिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया पकौड़ियाँ बनी है। तो देखिए किनारा इनका, देखिए कितनी बढ़िया, कितनी क्रंची बनी है।
तो आप देख सकते हैं।
तो देखा आपने इनका क्रंच, बहुत ही बढ़िया क्रंची बनी है। तो मैं आपको इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।